Welcome to GK CLASSES. तो आज जो है modernhistory का जो है तीसरा पार्ट है, तीसरा class है। इसके पहले की जो दो क्लासेस हुई हैं वो आप ज़रूर देखिएगा। ये जो सीरीज़ मैं लेकर आई हूँ इसमें जितने भी क्वेश्चन मैं आपको कराती हूँ वो सारे क्वेश्चन जो है किसी ना किसी एग्जाम में है जो है पूछे हुए हैं। सो ये सारे जो क्लासेस हैं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले की दो class का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप ज़रूर देखिएगा। और आज की भी class बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन जो हैं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे हुए हैं, तो पूरी class देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन इज, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किस नेता ने किया? तो जैसा कि आपको पता है कि बारदोली सत्याग्रह है, इसका जो नेतृत्व है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया। और इनको जो है सरदार की उपाधि, इनको जो है सरदार की उपाधि जो है इसी बारदोली सत्याग्रह में ही मिला था। और किसके द्वारा दिया गया था? तो जो महिलाएं हैं, महिलाओं के द्वारा जो है इनको सरदार की उपाधि मिली थी। तो ये क्वेश्चन भी पूछता है कि इनको सरदार की जो उपाधि है वो किस, कब मिली थी? तो बारदोली सत्याग्रह में ही इनको सरदार की उपाधि मिली थी, महिलाओं के द्वारा दी गई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। तो ये क्वेश्चन याद रखिएगा, इसका राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय उपद्रव का पिता किसे कहा जाता है? Who is known as the father of Indian unrest? Who is known as the father of Indian unrest? भारतीय उपद्रव का पिता किसे कहा जाता है? तो वो है बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय उपद्रव का पिता कहा जाता है। और इनकी एक फेमस बुक है, कौन सी है वो? गीता रहस्य। गीता रहस्य जो है इनकी एक फेमस बुक है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि गीता रहस्य किसके द्वारा लिखी गई है, तो बाल गंगाधर तिलक। और इनको जो है भारतीय उपद्रव का पिता किसने कहा, ये भी याद रखिएगा। तो वो किसने कहा है? वैलेटाइल सिरोल ने। यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, देखिए वैलेटाइल सिरोल, ये सारे नाम याद रखिएगा। वैलेटाइल सिरोल के द्वारा जो है बाल गंगाधर तिलक को भारतीय उपद्रव का पिता जो है इसने कहा। और इनकी फेमस बुक है गीता रहस्य। और दो जो है इनकी पत्रिकाएं भी हैं, वो भी याद रखिएगा। एक है केसरी और दूसरी है मराठा। केसरी और मराठा जो है इनकी फेमस पत्रिका है। तो ये सारे पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा कॉपी में। और अगर आप इसकी जो है पीडीएफ चाहते होंगे क्वेश्चन आंसर की, तो आप हमारे Telegram channel official GK CLASSES में ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आपको पीडीएफ एंड क्लासेस के जो अपडेट है वो टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री, अंग्रेजों ने कुशासन के आधार पर किस रिया-, रियासत का विलय किया? तो किसका किया था? अवध का। अवध को क्या किया कि कुशासन के आधार पर अवध को हड़प लिया। और इसी के साथ एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी, जो गोद प्रथा है, गोद प्रथा, ग्रोथ, गोद प्रथा का जो विरोध करके, गोद प्रथा का विरोध करके झांसी का भी विलय किया गया। तो ये भी याद रखिएगा, गोद प्रथा का विलय करके, विरोध करके, गोद प्रथा का विरोध करके झांसी का विलय किया गया। और आपको पता है कि जो हड़प की नीति है जिसे बोलते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, ये किसके टाइम पे आया था? डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, हड़प की नीति, ये डलहौजी के समय में आया था। और उसी ने जो है कुशासन के आधार पर जो है अवध को भी क्या किया गया था, विलय कर दिया गया। और ये भी याद रखिएगा, गोद प्रथा जो है इसका विरोध करके झांसी का भी विलय किया गया। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। अब चलिए next question, question number four, आधुनिक शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो देखिए जो आधुनिक शिक्षा है उसका मैग्ना कार्टा वुड डिस्पैच को कहते हैं। और ये क्वेश्चन तो पता नहीं कितनी बार जो है रिपीट हुआ एग्जाम में। वुड डिस्पैच, वुड डिस्पैच को जो है आधुनिक शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहते हैं। और ये कब आया था? 1854 में। 1854 में आया था। किसके समय में आया था? डलहौजी। ये कब आया था? डलहौजी के समय में आया था आधुनिक शिक्षा का मैग्ना कार्टा, जिसे क्या कहते हैं? वुड डिस्पैच एंड 1854। ये डेट भी याद रखिएगा, कई बार डेट पूछा है कि, अ, वुड डिस्पैच जो है कब आया था, तो वो आया था 1854। ये था क्वेश्चन नंबर फोर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में। और अगर आपको वीडियो मेरी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इससे आपको आने वाले टाइम में बहुत से अच्छे अच्छे क्लासेस भी देखने को मिलेंगे। एंड मैं, मैंने इस पे जो है पहले से हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी, Science, पॉलिटी, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं सारे जो है सबकी प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, सारे क्लासेस ली हुई हैं, आप वो जाकर एक बार ज़रूर देखिएगा, आपको उससे ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो देखिए question number five, the economic history of India के लेखक कौन है? तो जो the economic history of India है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये भी पूछा हुआ है, तो ये भी याद रखिएगा। The economic history of India जो है इसके लेखक कौन है? आर सी दत्त। कौन है? R C Dutt. The economic history of India के लेखक हैं आर सी दत्त। अब चलिए next question, question number six, India wins freedom पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो इंडिया विंस फ्रीडम है इस बुक के लेखक कौन है? तो वो हैं अबुल कलाम आज़ाद। अबुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद जो हैं इंडिया विंस फ्रीडम, ये क्वेश्चन जो है इंडिया विंस फ्रीडम, ये आपने देखा होगा उसमें यूपी टेट का जो एसएसटी का एग्जाम हुआ था या फिर सी टेट के एसएसटी में, उसमें इसको क्या किया था, स्टेटमेंट में पूछा था। तो इंडिया विंस फ्रीडम जो है ये अबुल कलाम आज़ाद जी की उनकी बुक है। और आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि जो अबुल कलाम आज़ाद हैं, आपको पता होगा कि ये हमारे भारत के क्या हैं, पहले शिक्षा मंत्री हैं, भारत के पहले शिक्षा मंत्री, ये भी याद रखिएगा। पता होना चाहिए आपको कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे, तो वो थे अबुल कलाम आज़ाद। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number seven. Question number seven is Hunter आयोग का संबंध किस घटना से है? तो हंटर आयोग का संबंध जो है किस घटना से है? जलियांवाला बाग हत्याकांड। जो जलियांवाला, जलियांवाला बाग हत्याकांड है उसी से रिलेटेड है हंटर आयोग। और आपको मैंने कल वाली class में बताया था कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। और जैसे ये उन्नीस सौ उन्नीस आया, मैंने इसमें दो चीज़ें भी आपको बताई थी। उन्नीस सौ उन्नीस में कौन-कौन सी दो चीज़ें आई थी आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और अगर आपने इसका आंसर नहीं दिया तो मैं आपको इसका आंसर नेक्स्ट class में ज़रूर बताऊंगी। एक मैं आपको बता देती हूँ, रॉलेट एक्ट। बाकी क्या आप बताइएगा मुझे कि उन्नीस सौ उन्नीस वाला कौन सा है। तो हंटर आयोग का संबंध जो है किस घटना से है, वो है जलियांवाला बाग हत्याकांड, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। और ये जो इस पे जो है किसने गोली चलवाई थी ये भी याद रखिएगा। इसमें जो है जनरल डायर, जनरल डायर के द्वारा जो है इस जो है गोली चलवाया गया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, संवाद कौमुदी अखबार का संबंध किससे है? ये क्वेश्चन मैंने आपको कल जब पढ़ाया था तभी बताया था। संवाद कौमुदी का जो संबंध है वो किससे है? राजा, राजा राम मोहन रॉय। और इन्होंने कौन से ब्रह्म समाज की इन्होंने स्थापना की थी? राजा राम मोहन राय। और इनको राजा की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? अकबर दो। अकबर दो ने जो है इनको राजा की उपाधि दी थी। और संवाद कौमुदी, कौमुदी मिरातुल अखबार राजा राम मोहन रॉय की है और इनको राजा की उपाधि अकबर दो ने दी थी। तो ये इसका राइट आंसर है। ये सारे भी पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। अब देखते हैं next question, question number nine, लाल कुर्ती दल का संबंध किससे है? तो देखिए ये क्वेश्चन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लाल कुर्ती दल, लाल कुर्ती दल जो है इसका जो संबंध है वो किससे है? खान अब्दुल गफ्फार खान। खान अब्दुल गफ्फार खान, खान अब्दुल गफ्फार खान से जो है सारी चीज़ें मैंने इस पर लिखी हुई है, सारी चीज़ें आप कॉपी में नोट कर लेना। लाल कुर्ती दल का जो संबंध है वो खान अब्दुल गफ्फार खान से है और इन्हीं को जो है सीमांत गांधी भी कहते हैं। इनको सीमांत गांधी, तो इनको सीमांत, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि सीमांत गांधी जो है वो किसे कहते हैं, तो वो कहते हैं खान अब्दुल गफ्फार खान को। और इनका संबंध किससे है, तो इनका संबंध है लाल कुर्ती दल से। और जो लाल कुर्ती दल है उनके मेंबर को क्या कहते हैं, उनके सदस्य को, उनके मेंबर को जो है खुदाई खिदमतगार, खुदाई खिदमतगार। तो ये भी आप नोट कर लीजिएगा, खुदाई खिदमतगार, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन एक बार स्टेटमेंट में पूछा हुआ था, जो सीटेट का जो एसएसटी का एग्ज़ाम हुआ था उसमें ये पूछा था कि जो लाल कुर्ती दल हैं उनके मेंबर को क्या कहते हैं, तो उसमें लिखा था खुदाई खिदमतगार, एक में लिख दिया था, बहुत सारे पॉइंट थे। तो अगर आपने देखा होगा कि कूट में ए बी सी ऐसे करके पूछता है कौन सा इसमें से राइट है, तो अगर एक दो पॉइंट हमें पता होता है तो एलिमिनेशन में जो क्या होता है कि बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो लाल कुर्ती दल के जो मेंबर हैं उनको खुदाई खिदमतगार, खुदाई खिदमत, खुदाई खिदमतगार कहते हैं। एंड आपको मैंने अब बताया कि इनका संबंध जो है खान अब्दुल गफ्फार खान से है और इन्हें जो है सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हैं। तो ये सारे पॉइंट जो भी मैंने लिखे हैं सारे इंपॉर्टेंट है, इसलिए सारी चीज़ें मैंने आपको एक साथ बता दी। अब चलिए आज का हमारा last question, question number ten. Question number ten is, किस आयोग की सिफारिश पर रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया? देखिए जो रेल बजट को आम बजट से जब अलग किया गया था तो किसकी सिफारिश पर, तो वो 1924 में किया गया था। 1924 में एक्वर्थ आयोग, एक्वर्थ कमीशन, जो एक्वर्थ आयोग है, एक्वर्थ आयोग, एक्वर्थ आयोग की सिफारिश पर रेल बजट को आम बजट से क्या किया गया, अलग किया गया 1924 में। और इनको मिलाया कब गया, मिलाया कब गया, मतलब विलय इनका कब किया गया। तो देखिए इनका जो विलय है वो किस समिति की सिफारिश पर, वो भी आपको याद रखना है। रेल बजट को आम बजट से जो है विलय करने की समिति कौन सी थी, तो वो थी विवेक देबोराय समिति, विवेक, विवेक देबोराय समिति। अब देखिए इस क्वेश्चन के थ्रू मैंने आपको दोनों क्वेश्चन जो है क्लियर कर दिया है, बिकॉज हमें इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है। मान लीजिए ये नाम भी देता है, ये भी देता है, कभी-कभी हम भूल जाते हैं कि अलग किससे किया गया था एंड विलय किससे किया गया। तो ये है अलग का, याद रखिएगा। तो देखिए जब भी क्वेश्चन पूछे कि रेल बजट को आम बजट से अलग जो है कब किया गया, 1924 में, और किस आयोग की सिफारिश पर, तो अ से आप याद रख सकते हैं। ऐसी आपने कोई भी अपनी ट्रिक बनाई होगी। देखिए अलग में मान लीजिए अ है तो आप अ से याद रख सकते हैं एक्वर्थ आयोग, अलग करने की कौन सी जो है समिति है वो है एक्वर्थ आयोग। और विलय वाला आप वी से याद ही रख सकते हैं। देखिए वी से, वी से हो गया विवेक देबोराय, तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं।
अगर, क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को रिलेट करके याद करते हैं तो वो हमें कभी भूलता नहीं है। जब भी एग्जाम में आता है तो तुरंत क्लिक हो जाता है कि हाँ ये इसका होगा। तो वी से हो गया विवेक देबराय एंड अ से एकवर्थ आयोग। तो रेल बजट को आम बजट से अलग करने की सिफारिश समिति एकवर्थ एंड विलय की है विवेक देबराय। तो ये थी आज की हमारे जो है क्वेश्चन, और ये सारे क्वेश्चन जो है किसी ना किसी एग्जाम में जो है पूछे हुए हैं, इसीलिए मैं ये सारे क्वेश्चन करा रही हूँ सो दैट जब भी एग्ज़ाम आए तो आपको ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा पढ़ना ना पड़े, क्योंकि एग्ज़ाम के टाइम पे रिवीजन ज़्यादा करनी चाहिए। तो आप सारे क्लासेस ज़रूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड जो भी पहले की क्लासेस हुई हैं उन सारी, उन सब की जो है प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है और सबका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाकर ज़रूर देखिएगा। एंड वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कल मिलते हैं नए class में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए। GK classes always with you. Thanks for watching.